दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा 10 के एनसीईआरटी के विज्ञान की किताब से अध्याय एक रासायनिक अपक्रियाएं एवं समीकरण के बारे में अध्ययन करेंगे, समझेंगे। आज का हमारा वीडियो नंबर आठ है। आज हम क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे, उसके बाद क्वेश्चन को करेंगे। तो रासायनिक अपक्रिया क्या होता है, रासायनिक अपक्रिया को थोड़ा सा हम समझेंगे। आज हमने अमरूद के पेड़ से ये पीले पीले अमरूद तोड़े हैं। आपने देखा होगा अमरूद क्या होता है, जब कच्चा होता है तो हरा होता है, जब वो पक जाता है तो पीला हो जाता है। यदि लाल रंग वाला अमरूद है, किसी किसी के ऊपर लाल रंग का अमरूद हो जाता है। कहने का मतलब है अमरूद के अंदर कोई केमिकल रहता है, वो केमिकल अमरूद जब पकता है तो वो केमिकल पूरे अमरूद के अंदर फैल जाता है। अमरूद के अंदर एक रासायनिक अपक्रिया होती है। क्या होती है? अमरूद के अंदर एक रासायनिक अपक्रिया होती है। तो इस तरह से अमरूद पकने का कारण क्या है? अमरूद के अंदर रासायनिक अपक्रिया हो, होना। तो ठीक है, अब हम आप लोगों को क्वेश्चन कराते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, निम्नलिखित रासायनिक अपक्रियाओं के लिए संतुलित समीकरण लिखिए। तो ये हमारी रासायनिक अपक्रिया दिया गया है एक। इस अपक्रिया के लिए इस प्रश्न में तीन प्रश्न है, पहले एक एक प्रश्न को हम करेंगे। तो प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, प्रश्न को समझेंगे। तो रासायनिक अपक्रिया का क्या दिया गया समीकरण, ये क्या, ये क्या दिया गया है समीकरण, ये जो दिया गया है समीकरण है। समीकरण को क्या करना है, संतुलित करना। करना क्या है हमको, संतुलित करना है। ये रासायनिक अपक्रिया है, इस अपक्रिया के समीकरण को संतुलित करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले इसको हम किस में लिखेंगे, सूत्र के रूप में लिखेंगे। इसको रासायनिक अपक्रिया को क्या लिखेंगे, सूत्र के रूप में। तो सूत्र रूप, सूत्र के रूप में लिखने के लिए हाइड्रोजन का मतलब होता है H2, hydrogen का मतलब H2 होता है। यदि आपको हाइड्रोजन का H2 नहीं पता है तो आप इस वीडियो को मत देखिए, आप पहले कक्षा नौ के सारे वीडियो देख लीजिए, सूत्र को समझ लीजिए, तभी आप इस वीडियो को देखिए, नहीं तो आपका समय बर्बाद होगा। तो आगे हम करते हैं क्लोरीन। क्लोरीन का हमारा सूत्र होता है Cl2 और आगे इसका सूत्र होता है hydrogen chloride. Hydro hydrogen chloride का सूत्र होता है HCl। इस सूत्र को आप कक्षा नौ की क्लास के वीडियो को देख सकते हैं, किसी का भी वीडियो यूट्यूब में कैसे सूत्र लिखा जाता है उसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं। उसके बाद इस वीडियो को आप देखेंगे तब समझ में आएगा। तो पहला हमने सूत्र लिखा, अब दूसरा, अब करना क्या है, संतुलित करना। संतुलित करने का वीडियो हमने बनाया है, आप हमारे वीडियो को प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो संतुलित करने का पहला नियम हो गया सूत्र लिखे। अब दूसरा इसमें है क्या लिखेंगे, ब्रैकेट बनाएंगे। दूसरे में क्या करते हैं, ब्रैकेट, दूसरे में ब्रैकेट बनाते हैं। अब हम इसको क्या करते हैं, ब्रैकेट में रखते हैं। ये जो है दूसरा नियम है, इसको ब्रैकेट में रखते हैं।
ये हमने ब्रैकेट में रखा। अब तीसरा नियम क्या है? अब ये दूसरा नियम हो गया। तीसरा नियम हम क्या करते हैं? तीसरा नियम है इसके परमाणुओं को लेफ्ट साइड, ये ये क्रिया पक्ष का लेफ्ट साइड कहलाता है, लेफ्ट हैंड साइड, और ये हमारा कहलाता है राइट हैंड साइड। ये क्रिया का यानी अभिकारक पक्ष और ये क्रिया का, क्रिया का मतलब जो अब क्रिया से प्राप्त होता उत्पाद पक्ष से कह सकते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड ये हमारा राइट हैंड साइड है और ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड। तो इधर का राइट हैंड साइड कहलाता है और इधर का लेफ्ट हैंड साइड कहलाता है। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, परमाणुओं को इसमें इसमें हम एक चार्ट बनाएंगे, कॉलम बनाएंगे। इसमें एक हम एक क्या करेंगे, कॉलम बनाएंगे। कॉलम में क्या लिखेंगे, परमाणु। पहले में क्या लिखेंगे, परमाणु, और दूसरे में परमाणुओं का ये कौन कौन से परमाणु हैं। दूसरे काम कॉलम में हम लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड के परमाणु और राइट हैंड साइड के परमाणु। इस तरह से लिखा जाता है। तो हमारा परमाणु है H, पहला परमाणु H, दूसरा क्लोरीन, दो ही परमाणु है इस अपक्रिया में। तो पहले में कितना है हाइड्रोजन, दो है, दूसरे में कितना हाइड्रोजन, एक है, इसमें कितना है, एक है। और क्लोरीन इसमें पहले क्या है, अपक्रिया से पहले अभिकारक में क्लोरीन की संख्या दो है और इसमें कितना है, एक है, इसमें क्या है, एक है। यदि इसमें दो से गुणा कर दिया जाए तो क्या होगा, हमारा दोनों पक्ष बराबर हो जाएगा। तो कुछ करना नहीं, बहुत सरल सा रासायनिक समीकरण है संतुलित करना। तो दो से हम गुणा कर देंगे तो ये हमारा समीकरण क्या हो गया, संतुलित हो गया। क्या हो गया, संतुलित हो गया। ये संतुलित समीकरण हमको मिल गया। अब हम दूसरे समीकरण को संतुलित करेंगे। दूसरा समीकरण है बेरियम क्लोराइड एल्युमिनियम सल्फेट आपस में क्रिया करके बेरियम सल्फेट और एल्युमिनियम क्लोराइड बनता है। तो इस तरह से ये समीकरण दिया गया है। एक ऐसा समीकरण है, शब्द समीकरण है। एक ऐसा समीकरण है, शब्द समीकरण, समीकरण, ये शब्द समीकरण है। तो पहले क्या करेंगे, इसको हम क्या सूत्र में लिखेंगे, सूत्र समीकरण लिखेंगे। इसको क्या करेंगे, सूत्र में लिखेंगे। तो, तो बेरियम क्लोराइड का हमारा सूत्र होता है B A C L two, B L B A C L two. ये बेरियम क्लोराइड है। एल्युमिनियम क्लोराइड का हमारा सूत्र होता है एल्युमिनियम सल्फेट का, एल्युमिनियम का सल्फेट का सूत्र होता है A L S O four, A L S O four का ए होल थ्राइस, एल्युमिनियम का तीन होता है इसलिए तीन, सल्फेट का दो होता है।
इसलिए ये दो से इधर गुणा हो जाएगा। सल्फेट का ऋण दो होता है, इसलिए दो इधर हो जाएगा। एल्युमिनियम का तीन, इसलिए तीन यहाँ गुणा हो जाएगा। इस तरह से बेरियम का संयुक्ता दो होता है, इधर हो गया। एल्युमिनियम की संयुक्त, क्लोरीन की संयुक्ता सारी एक होती है, इसलिए एक एक यहाँ लिखा नहीं जाता। तो इस तरह हमने सूत्र को समझा। अब बनता क्या है हमारा? बेरियम सल्फेट बनता है। तो बेरियम सल्फेट ये क्या बनता है? बेरियम सल्फेट बनता है। तो ये बेरियम सल्फेट हमारा क्या होगा? B A B sorry B A S O four, B A S O four, ये हमारा बन गया बेरियम सल्फेट। उसके बाद क्या बनता है? एल्युमिनियम क्लोराइड, एल्युमिनियम क्लोराइड। तो ये बेरियम सल सल्फेट का दो होता है और बेरियम का दो होता है, दोनों क्या है? दो दो यहाँ, दो यहाँ, बराबर कट जाएगा। अगला है aluminium sulphate, aluminium chloride, A L के एल्युमिनियम का थ्री होता है संयुक्ता और क्लोरीन का क्या होता है? एक होता है, तो एक लिखा नहीं जाएगा, और एल्युमिनियम का तीन होता है तो तीन इधर लिख उठेगा। तो इस तरह से हमारा ये, ये सूत्र हो गया, ये समीकरण हो गया। कैसा समीकरण हो गया? सूत्र समीकरण। तो अब क्या कह रहा है? हमको संतुलित करना है, इस समीकरण को क्या करना है? संतुलित करना है। तो संतुलित करने का दूसरा स्टेप क्या है? इसको क्या करेंगे? ब्रैकेट लगाते हैं। एनसीईआरटी किताब में दिया गया है ब्रैकेट, ब्रैकेट लगाते हैं। तो हम क्या करेंगे, पहले स्टेप में ऐसे ब्रैकेट लगा देते हैं। ये क्रम से करेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। यदि आप बड़े क्लास में जाएंगे तो आप डायरेक्ट करेंगे, पहले शुरुआत में सीखने के लिए ये नियम से करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो हमने ब्रैकेट लगा दिया दूसरा स्टेप। अब तीसरा स्टेप में क्या करेंगे, परमाणुओं की संख्या का तुलना करेंगे। तीसरे स्टेप में क्या करेंगे, यहाँ परमाणुओं की संख्या को लेफ्ट साइड के परमाणु और राइट साइड के परमाणुओं को हम चेक करेंगे, जांच करेंगे। क्या करेंगे, लेफ्ट साइड के परमाणुओं की संख्या और राइट साइड के परमाणुओं की संख्या का क्या करेंगे, जांच करेंगे। तो यहाँ के, यहाँ हम लिखेंगे परमाणु, एक यहाँ कॉलम बनाएंगे, लिखेंगे परमाणु, परमाणु, और यहाँ लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड के परमाणु, यहाँ राइट हैंड साइड के परमाणु। तो हमारा कौन सा परमाणु है, बेरियम है। पहला परमाणु बेरियम है। लेफ्ट साइड में कितना है, एक है, तो एक लिखेंगे। राइट साइड में बेरियम क्या है, एक है, एक लिखेंगे। अगला परमाणु क्लोरीन है, यहाँ दो है, यहाँ हमारा तीन है, इधर कितना है, तीन है, यहाँ दो लिखेंगे, यहाँ तीन लिखेंगे। अगला क्या है, एल्युमिनियम है। एल्युमिनियम क्या है, एल्युमिनियम यहाँ संख्या दो है, दो परमाणु है, और यहाँ एल्युमिनियम की संख्या एक है, यहाँ एल्युमिनियम परमाणु की संख्या एक है। अगला है हमारा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की संख्या यहाँ चार, ये तीन से गुणा होगा बारह हो गया, क्या हो गया, बारह। और यहाँ कितना है ऑक्सीजन, चार है, यहाँ क्या है, चार है। तो ये हमारा तीसरा स्टेप हो गया। तीसरा स्टेप क्या हुआ, परमाणुओं की संख्या, परमाणुओं परमाणुओं की संख्या है नंबर, परमाणुओं के नंबर हमने लिखा। अब ये तीसरा स्टेप है। अब चौथा स्टेप क्या कहता है? चौथा स्टेप में कहता है सबसे ज़्यादा परमाणु किसमें है? अधिक परमाणुओं को, अधिक, अधिक परमाणु, अधिक परमा, अधिक परमाणु, अधिक परमाणु वाले यौगिक, अधिक परमाणु वाले यौगिक को संतुलित करना है। अधिक परमाणु वाले यौगिक, यौगिक को पहले हमको संतुलित, यौगिक को क्या करना है? संतुलित कर। अधिक परमाणु वाला यौगिक हमारा क्या है? ये है, ये हमारा अधिक परमाणु वाला, इसमें ऑक्सीजन परमाणु क्या है? सबसे अधिक क्या है? बारह। तो सबसे पहले इसी को हमको बैलेंस करना है। सबसे पहले ऐसे किया जाता है, एनसीईआरटी किताब में दिया गया है, ठीक उसी तरह हम कर रहे हैं। तो चार तिया बारह हो गया, और इसमें क्या कर दें, तीन से गुणा इधर कर दें, यहाँ तीन कर दें तो क्या होगा, यहाँ इसकी संख्या क्या कर दें, तीन कर दें, संख्या कितनी कर दें, तीन कर दें, तीन तो चार तिया बारह, ये हमारा क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो तीसरा स्टेप में हमने चौथे स्टेप में क्या कर दिया, तीन से गुणा कर दिया। अब हमारा कौन सा स्टेप आता है, पांचवा। पांचवें स्टेप में क्या करेंगे, चौथा ही हो गया, पांचवा हम करेंगे, पांचवा करेंगे, पहले एक एक परमाणु को संतुलित करेंगे। तो हमारा क्या हो गया, ऑक्सीजन चार गुणे चार, ये बारह यहाँ भी हो गया, बारह यहाँ भी हो गया, एक सही हो गया। अब हम दूसरा क्या, एल्युमिनियम की संख्या को सही करेंगे। अब हम क्या कर सकते हैं, एल्युमिनियम की संख्या को यहाँ दो है, यहाँ दो एल्युमिनियम है, यहाँ कितना एल्युमिनियम है, एक है। तो यहाँ यदि हम दो से गुणा कर देते हैं तो एल्युमिनियम हमारा सही हो जाएगा, एल्युमिनियम की संख्या क्या हो जाएगी, सही। तो यहाँ हम क्या करते हैं, प्लस यहाँ रखेंगे या दो से गुणा कर देंगे तो एल्युमिनियम की संख्या हमारी हो गई सही। तो ये हमारा दो से गुणा हो गया, एल्युमिनियम भी सही हो गया। अब बचता है क्लोरीन परमाणु को सही करना है। क्लोरीन यहाँ दो है, यहाँ तीन है। अब, अब क्या होगा, क्लोरीन बदल गया है, अब क्लोरीन हो गया है तीन दूनी छः, छः परमाणु हो गए। इधर कितना हो गया, छः। इधर हमारा ये दो के दो से गुणा करने की वजह से क्लोरीन परमाणु की संख्या क्या हो गई, छः। कितना हो गया, छः हो गया। अब कितना, और इधर कितना है, दो है, दो में क्या गुणा कर दे, छः हो जाए, तो दो तिया छः, तीन से गुणा कर दें। तो यहाँ क्लोरीन में क्या करें, तीन से कर दें, यहाँ तीन हम बढ़ा दें तो ये इधर भी बराबर हो गया, यहाँ इसमें क्लोरीन है नहीं। अब क्या करेंगे, अगला स्टेप है, यहाँ एक है, यहाँ एक है, तो एक यहाँ हमारा क्या, आप देखेंगे अब एक बचा है कि नहीं। अब तीन से गुणा होगा तो तीन से इसमें गुणा हुआ क्लोरीन में, तो यहाँ भी तीन से हो गया।
यहाँ भी हमारा तीन हो गया, क्योंकि यहाँ तीन दूनी छः, सॉरी यहाँ हमारा क्या बेरियम, सॉरी तीन ही है, तीन, ये हमने क्लोरीन का समझा था, छः छः ये सही है, बेरियम का है तीन है, तीन यहाँ है। अब यहाँ बेरियम कितना है, यहाँ भी बेरियम तीन है, तो यहाँ तीन गुणे तीन हमको ये सब संख्या हमको मिल गई, ये भी बराबर, ये भी बराबर। तो इस तरह से हमारा ये समीकरण क्या हो गया, संतुलित। अब हम परमाणु की संख्या चेक कर सकते हैं, अब हमको बराबर। अब हम क्वेश्चन नंबर दूसरे का तीसरा समीकरण संतुलित करने जा रहे हैं। तो समीकरण हमारा है सोडियम, ये सोडियम धातु है, जल के साथ क्रिया करता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस बनता है। तो यह समीकरण है, इस समीकरण को हमको क्या करना है, संतुलित करना है। संतुलित करने करने से पहले इस समीकरण को हम क्या करेंगे, पहले सूत्र लिखेंगे। किसमें लिखेंगे, सूत्र के रूप में लिखेंगे। तो सूत्र हमारा क्या है, सोडियम धातु होता है, सोडियम का सूत्र हमारा होता है, हमको पता है Na। सोडियम का सूत्र Na होता है, जल का सूत्र हमको पता है H2O होता है। ये हमारा जल का सूत्र है और आप ये दोनों आपस में क्रिया करता है। सोडियम ये धातु है, सोडियम धातु है जो सबसे अधिक क्रियाशील धातु है। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र होता है NaOH, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन बनता है, हाइड्रोजन गैस बनता है, इसका सूत्र होता है H2। तो ये हमारा समीकरण हो गया। ये समीकरण किस रूप में हो गया, सूत्र के रूप में। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस समीकरण को संतुलित करेंगे। तो संतुलित करने का पहला स्टेप हमको, ये पहला स्टेप ये हो गया। दूसरा स्टेप हम करेंगे क्या, दूसरा स्टेप जो एनसीईआरटी किताब में लिखा गया है, क्या करेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे। दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, ब्रैकेट लगाएंगे। दूसरा स्टेप का काम क्या है, ब्रैकेट लगाएंगे। सभी परमाणुओं के सामने और आगे पीछे बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे इस तरह से। तो क्या कही हमने क्या किया, पहले पहले स्टेप में ब्रैकेट लगाया, तो ये ब्रैकेट हमारा हो गया। और उसके बाद कहता है प्रश्न, यानी जो एनसीईआरटी किताब में लिखा गया है, तीसरा स्टेप में एनसीईआरटी किताब में कहा कहा जाता है कि अब परमाणु की संख्या को हमको गिनना है। लेफ्ट साइड के परमाणु की संख्या और राइट हैंड साइड परमाणुओं की संख्या, यानी ये अभिक्रिया पक्ष के अभिक्रिया पक्ष के परमाणुओं की संख्या, ये तत्व के परमाणु है, परमाणु की संख्या, और ये क्रिया के बाद जो हमको क्रिया मिल रहा है उत्पाद, उत्पाद के परमाणुओं की संख्या यदि बराबर है तो समीकरण संतुलित है, बराबर नहीं है तो संतुलित नहीं है। तो हम इसको लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को चेक करेंगे। तो सबसे पहले ये हम क्या लिखेंगे, परमाणु, परमाणु इस तरह लिखेंगे और ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है। लेफ्ट का मतलब ये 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 हमारा राइट है, राइट हैंड साइड है और ये लेफ्ट है, ये लेफ्ट हैंड साइड कहलाता है। तो ये लेफ्ट हैंड साइड के परमाणु ये है और राइट हैंड साइड के परमाणु ये है। तो हमारा पहला परमाणु सोडियम है। सोडियम क्या है? सोडियम क्या है? पहले में हमारा एक परमाणु है और दूसरे में कितना है? इसमें भी एक है। अगला है सोडियम के बाद हाइड्रोजन हम लेंगे। हाइड्रोजन परमाणु है, हाइड्रोजन परमाणु है। पहले में क्या है? लेफ्ट साइड में दो हाइड्रोजन है, राइट साइड में दो एक तीन है। यहाँ क्या है? तीन हाइड्रोजन परमाणु। ऑक्सीजन परमाणु लेंगे तो हमारा लेफ्ट साइड में कितना परमाणु है ऑक्सीजन का? ऑक्सीजन का हमारा एक एक परमाणु है, इसमें भी एक परमाणु है। तो ये हमारा क्या है? दो तो पहला सोडियम संतुलित है, ऑक्सीजन संतुलित है, हाइड्रोजन संतुलित नहीं है। तो हाइड्रोजन को सबसे पहले क्या करेंगे? इस हाइड्रोजन परमाणु को हम संतुलित करेंगे। तो क्या कर सकते हैं? यहाँ दो है और यहाँ तीन है, तो ऐसा क्या कर दें, यदि हम दो से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा? दो से गुणा कर देंगे तो चार हो जाएगा और ये दो हो है। यदि यहाँ दो से कर दें, यहाँ भी यहाँ भी दो से कर दें, यदि यहाँ दो से कर देंगे तो हमारा दो दो चार हो जाएगा। यहाँ से दो से कर देंगे, यहाँ भी दो से यदि गुणा कर दें और यहाँ भी दो से गुणा कर दें तो क्या हो जाएगा? हमारा दो दूनी चार ये हो जाएगा। चार इधर भी हो गया, क्या हो गया? हाइड्रोजन परमाणु, क्योंकि हाइड्रोजन गड़बड़ है तो सबसे पहले जो बड़ा परमाणु है और जो गड़बड़ है उसी को संतुलित किया जाता है। तो इधर से दो से गुणा किए तो दो दूनी चार हो गया और इधर हमने गुणा किया दो से तो ये हमारा हो जाएगा दो और दो चार, ये दो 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 प्लस टू बराबर चार, ये हमारा ये चार हो गया। तो ये तीन खत्म होके चार, तो ये हमारा अब सही हो गया। अब हमारा हाइड्रोजन परमाणु दोनों तरफ बैलेंस हो गया। अब हम क्या बैलेंस करेंगे? ऑक्सीजन को कर सकते हैं। ऑक्सीजन यहाँ क्या है? दो है और यहाँ दो है, तो ये दोनों तरफ ये तो ऑक्सीजन हमारा इसको सही करते ही ये सही हो गया। दो यहाँ दो यहाँ, ये भी सही हो गया। अब बच रहा सोडियम। सोडियम क्या है? सोडियम यहाँ दो परमाणु है, यहाँ एक है। यदि हम यहाँ दो से गुणा कर दें तो ये क्या होगा? दोनों तरफ क्या होगा? सोडियम बराबर हो जाएगा। ये दो यहाँ, दो यहाँ, ये दो यहाँ, तो ये हमारा समीकरण क्या हो गया? संतुलित हो गया। सोडियम का चेक भी कर सकते हैं, सोडियम दो यहाँ, दो यहाँ, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ये दो ये और ये दो दो इधर, ये भी सही। हाइड्रोजन का चार ये और दो इधर का दो, दो ये गुणा होके दो होगा और दो चार। इस तरह से हम चेक चेक भी कर लिए, सही है।